हलो दोस्तों वेल्कम टूमार चनेल मिक्स क्रेटिप्स में आपका स्वागत है आज मैं देखें यह एक मेरा पस्ट जो ब्लाउच के पीस आया हुआ है जिसका मुझे बैक नेक पैटन जो है रेडी करना है और मैं पहले कागस पे और इसके बाद कैन्वस पे कट करके रखे देखें किनव करके रखी थी मैंने कुछ इस तरह से आएगी इसको पहले मैं कैन्वस को जो है एक चारकॉन कपड़े को उपर सी लेंगे उसके बाद इसमें अटाच करेंगे तो पहले हम चारपुन कपड़े के उपड़े को पहले चिफका लेते हैं अब आईरेन भी कर सकते हो या तो सिलाई भी कर सकते हो तुम्हें सिलके दिखाने वाली हो क्यांती देखिए दूस्तों जो केंवस को है मैंने इस तरह से पिंश से इहां सैट किये हैं अब इसमें किनारे पें सिलाई लगाएंगे इसके बाद यहां से एक एक इंची या कौड़ा हाफ आफ इंच छोड़ के कट लगाएंगे कट लगाके इसको मोर की रेडी करेंगे इ के देख के मैंने जो है एक साइट का जो है दिया है अब इसको देखिए हम छोटा-्छोटा साइड में पुरा च्रण काट लिए है अब है इसको मैं से मोड़ के से लए रागा नेगे पहले जहां से बन पड़ता है वहां से हम पिन-ॉर निकाल देंगे इसको यह मशिन में देखिए दोस्तों मैंने इस तरह से इसको रेडि किये हैं अब हम इसको क्या करेंगे इसका जो सेंटर पॉइंट है और इसका जो संचर पॉइंट है दोनों का इसे मिलाएंगे पिलाके यहां हम तिल लगा देंगे ताकि हमारा जो कपड़ा है इधर उधर ना हो इसने फुरा मुश्किल हो रापिन लगाना क्योंकि यह असी तारह से जो बर्त किया हुआ है इसके वज़े से अब जो है हम एक किनारे किनारे पर शिलाय लगा देंगे फिर बीच का जो काटकी इसको हम परतेंगे पहले हम साइड साइड में पहले शिलाय लगा देते हैं जो है हमारा कैन्वस के उपर मत सिलिएगा जस इसके इसको सटा के इसके बगल से आपको इन एक लाइन तो कम्प्रिक करना है धीरे धीरे से हडबड़ी मेनी देखें हमें पूरे जो नेक लाइन है उसके पूरा शिगाल कम्प्रिक कर लिए है अब देख सकते हैं पूरा नेक लाइन पर मैंने जो सिलाई कम्प्रिक कर लिए है अब क्या करेंगे हमें जो बीच का जो हिस्ता है उसको हम कट कर देंगे अब जो हम यहां देखें आप देख सकते हो थोड़ी थोड़ी कप्रा छोड़के हैं अब मुश्किल हो रहा है दोस्तों कात्मे में कि इसमें पूरा सितारा का जो है वर्ट किया हुआ है ती कर दे पाइसा परेशानी हो रहा है आप देख सकते है दोस्तों इसमें देखिए पुरा सितारा का जो हल्ट किया हुआ है इस इतारा जो है अटक रही है अब हम इसमें क्या करींगे पूरे रांड में ऐसे नौचे स्ताड़ा रही है ताकि जब हम इसे घुमाएं, ध्यान रखिएगा ताकि आपके सिलाई को उपर कट नहीं होना चाहिए, थोड़ा-थोड़ा कपड़ा को जो है, नोटेस लगा देगे, तिखे रोस्तों, अब हमसे अच्छे साइसे निमा देगे, दोस्तों हमें इसके उपर जो है, हम मशीन नहीं चला सकते, कि इसमें सितारा जो है, पुरा तूट जाएगी, इसे हम हाथ से ही देखे, पीछे तरब ऐसे जो हम मोल लिए हैं, इसे अच्छे से, अच्छे सा हाथ से ऐसा सेट करके ना, हमें तुरपाही करना होगा, मैं बात में तुरपाही कर लोंगी, तो हमारा नेख जो और इसमें 43 बाटकन भी लगा देंगे, तो हमारा नेख कुछ इस तरह से बना है, आपको मेरे ये नेक डिजन कैसे लगा जरूर कमेंट करके बताएं और जो मेरे चैनल में नए है मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिए और जो बेल आइकन है उसको जरूर दबाएएगा किनके मैं जो भी वीडियो अप्लोड करूँगी ताके आप तक सब से पहले नोटिफिकेशन पहुंचे थैंक्यू बाबाई